प्रक्राइब करेंगे तुम्हें पड़ लेकर बड़ा आदमी बनना है तरक्की करोगे तो मेरा ही नाम रोशन करोगे ना है लेकिन पापा मैं स्कूल जाना ही नहीं चाहता मुझे बिल्कुल भी वज़ा नहीं आता यह गलत बात बहले अपनी पढ़ाई खातम करो फिर पूरी जिंदगी मज़े करो मा तो मुझे डॉक्टर बनाना चाहती है पूरी कों सा रास्ता लेना है कलचट पर हम आपस में क्या बात कर रहे थे याद है न तुम्हें जो दिल में आए फिर उसके बाद जो तुम टै करोगे ना उसको पूरा करने के लिए मैनत करना और यही कड़ी मैनत तुम्हें साटिस्फैक्शन दिलवाएगी फिर उसके ब बार बार केक मारने के बाद स्कूटर ने सास लेनी शुरू की थी मेरे दिमाग में मेरे पापा की यही आखरी तस्वीर है वो एक इमानदार सरकारी कर्मचारी थे जो अन्याय को बरदाश्ट नहीं करते थे सर, सर क्या हुआ, सर, पुलिस को फोन कीजिये सर, ये 15 मिनिट के अंदर ही उन्होंने पापा की जिन्दगी जीन ली सत्या को घर ले जाने आया हूँ, सत्या, चलो पापा को उन लोगों ने कफन में लपेट कर जमीन पर लिटा दिया था उसके बाद मैंने काफी कुछ देखा, लेकिन उतना असर मुझ पर किसी का नहीं हुआ, जितना पापा की मौत का हुआ तुम्हें गैंग्स्टर का मतलब मालूम है? नहीं जानते? नहीं जानता तुम्हारे पापा भी नहीं जानते थे तो क्या उन्हें ऐसे ही मार दिया? पर ऐसे कैसे? तुम्हारे पापा एक इमानदार इंसान थे सत्य चलो, हाना खालो उनकी मौत जाया नहीं जाएगी आजकल सच्चाई की आवाज दबा दी जाती है पर तुम्हें अपने बाप की मौत का बदला लेना है मैं अपने बाप के कातिलों को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा मैं सिर्थ तिरह साल का था और सोच रह था जिस आदमी ने मेरे पिता जी को मारा वैसे तो बहुत है मैं उन सब को खत्म करके ही चैनल लूँगा या फिर मैं भी उन्हीं में से एक बन जाओंगा बदला लेने के जनून में मैं उस दो राहे तक पहुँच गया जहां से एक रास्ता भलाई का था और दूसरा बुराई की तरफ जाता था आगे ऐसा समय आने वाला था जब मुझे इन दोनों में से एक को चुनना था स्कूल खत्म हुआ दिन हावा की तरह उड़ने लगे मा ने भी मुझे डॉक्टर बनने के लिए जोर नहीं दिया पांच साल बात तो तो कुछ भी पूछने के लिए जिन्दा ही नहीं पची मेरे लिए जिन्दगी ने ये रास्ता चुना था सत्या तू ये क्या मैं अंजानों को नाम नहीं बताता विक्टर मैं समझ कै तुम मैथियो गैंक से हो ना अब वोल भाए के लोग आज तुम्हें टप काने का प्लान कर रहे है वुश्यार रहा ना सबचे वो ये बाद सच थी मुझे मार में सर्फ हाट लोग आयो क्या हुआ आपना मैंस लाफ भाए रुप हुआ लड़ हुआ ड़ हुआ लुआ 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 हुआ हुआ झाल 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 इसे देखे मुझे आठ महीने हो गए मुझे देखकर इसकी शकल देखने लाइक होगी काहे रे मेल्या फुला मजी आत्पनने याली झाल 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 जाल यहां विक्टर प्रूंश सत्या के बारे में सब पता किया पुरा बैग्राउंड चेक किया इस सब ठीक है वाइए थीक से काम नहीं चलता पक्का है तो बात कर पुलिस का आप्मी और माइक चुपा के लागा तो मेरा दोस्त भी ऐसे फसा था पहले मैं इसे पूरी तरह से चेक करूँगा भाई चल बात उठा रहे सलीम जरूरत नहीं है मैं पूरा चेक कर चुका हूँ इसको चेक करके अच्छा से पक्का कर लेते ना क्यों विक्टार सिर्फ वहां चेक नहीं किया तुझे देखना है तो देख ले माइक तो मेरे पास नहीं है लेकिन इसका डंडा जरूर है तुझे बेट जाए जल में कितने साल रहा जार साल तक कई के लिए हैं गांजा कुकिन अथियार और और पुलिस वाले को जान से मारने की कोशिश भी की थी उसी के लिए सजा होई थी पर थो उसकी जान नहीं ले पाया ना ले लेता है भाई हम एक दूसरे को छह मैंने से जाते हैं अपनी क्या जमती बहुत है एना सत्या आप भी तो एक आपनी ढूंड रहे थे ना ये क्या गाड़ी चलाता है कमाल है सबस्क्राइब बेटता है तो गाड़ी बदल देता है जो एक पादवी था करीब 13 साल तक ये चर्च को अपनी सिवाएं देता रहा और उसके पीछे उसका एक दूसरा चेरा भी छुपा हुआ था एक खतरनाक इंटरनेशनल माफिया इसका ओगन ट्रांस्प्रांट का रैकेट नजाने दुनिया के कितने देशों में फैला हुआ है इंडिया में भी ये बहुत मशूर है इंटरपोल की लिस्ट पर ये टॉप पर है ओगन्स को हासिल करने के लिए ये सड़कों से लावार इस लोगों को उठाता है जिनका आगे पीछे कोई रही है इनके कस्टमस इनको मूँ मांगी कीमत देने को तयार रहते हैं इसलिए इ कीमता ही नख जाग है खडी हैं दोल के र Sahसापी कि अ भीने बगड से लाखने हैं झालिया सны राजड से आवलने बगनि मूने मूने का एंग झाल मूने बगल कर्दिए मूने पताव उपते हैं जाला जल्दी ज़ोग दुदि कर दिये हैं! इस बिल्ले को हमने एक शेर को खुश करने के लिए पकड़ा है जाल जाले? बताओ जल्दी तुनर का हाट और लिवर का रखा है और नम देरा लिवर निकाल दूगा भुटा वेलकम बॉस मैं और तेल काहा है वही है कहा जाएगा सब उगल देगा आया है विक्टर आजा सत्या वाहि रोख अगे साले बहुत शौक चड़ाए ना तुझे लीवर चुराने का बता कहां रखा है साले अगर आप उनको वो और्गेंस नहीं मिले ना तो आप उन तेरा और्गन निकल के कुछ तो को खिला देगा समझा तेंचन नहीं लेने का बहुत सथा ने चल ने चल क्या होगे उसको सत्यार क्या कर रहा है सत्यदेव डेपीटी कमिश्णर क्राइम ब्रांच विना कोई होश्यारी के अचुपचा पैसा ही खड़े रहा हो जब तक मेरी टीम यहां ना पहुँच जाए तुम इन लोगों जितने बुरे नहीं हो पर गुनहगार तो तुम भी हो जेल में तुम्हे मैंने इसलिए बचाए कि तुम्हारे जरीए और्गेंस केस राइकट को पूरी तरह से खत्म कर सकूँ यह मैथ्यू मेरा में तागट था पर मेरी किसमत देखो मगैंबो के साथ मुझे कबबर भी मिल गया थैंक यू विक्टर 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 प्रुब विक्टर प्रि खरों हुकब करने प्राइजा खाये में आपक! इस उस सब्लाए थो छल całे इस एक प्राइशरे काःशने जरे हाँ !! मास यजियोओं समय ब ह्प्राइश गयोओ you मैं यहेशर प्रय हाँ और ये है सत्या अब विक्टर जेल में है अगर मुझे उनके साथ देखो तो गलती से भी मुझे मार मत देना ठीक से देखलो मुझे इस मी सत्यदेव ये वो दुराहा है जहां से एक रास्ता बलाई की और जाता है तो दुसरा नर्क में धाके देता है मैंने तुम्हें इसने छोड़वाया है कि तुम्हें ये दंदा चोड़ो दो अगर तुम्हें मेरे बात नहीं मानी तो कोई भी दाकत तुम्हें मौत से नहीं बचा सकती तुम सोच लो एक एक करके मैंने लोकल दुम्हें को तलाशना शुरू किया और जो जो मिलता गया उन सबको जेल में भरता चला गया जिससे कई लोग मेरे दुश्मन बनते चले गए बहुत उड़ रहे तो आजकल पुलिस वालों के साथ मैं कभी भी डील नहीं करता है डैनी ने बताया मेरे को सब हाज जोड़ता है लफड़ा नहीं मांगता है मेरे को ग्रेश पैसा लेते जाओ कंद देते जाओ बात मालो या डैनी का पता बता दो तुझे पता चाहिए है साथ के देव IPS तो खोद को गैंक्स्टर बताता है ना ये रहे तरी फाइल खतम कर दू से मार दू यही पर मार दू से किसे उबर लेकर चलो ऐसी नकली फाइले तो मैं भी तुम्हारे लिए बना सकता हूँ ऐसे वक्त पर मैं तुमसे तीम बाते कहना चाहता हूँ पहली बात मेरा तुम्हारे साथ उपर जाने का कोई मूद नहीं है साथ पागल है अब दूसरा जोग पिसे ना दे दूसरा जोग तेरे उपर है कुट्टे मेरे उपर पहुचने से पहले तू मरेगा मेरी क्रिस्मस तुम ही सत्य देव हो ना? हाई, नाइस मीटिंग यू आइम आजी सी पी रिचर्ड हाँ, वैसे तुमसे एक बात पूछनी थी वो लिफ्ट में डैनी को निप्टाने से पहले मैंने सुनाए कि तुम उससे तीन बाते कहना चारत है दो तो मैं जानता हूँ लेकिन वो तीसरी बात नहीं जानता हूँ वो ये थी कि किसी को उपर पहुँचाने के लिफ्ट के जगा सीडिया भी उसकर सकते है वहाँ बाहर लोग क्रिस्मस मना रहे है और मैंने तुझे रोक लिया है इसलिए मैं क्रिस्मस के साथ साथ दीवाली के पटाके भी फोड़ूँगा वहाँ क्या पटाका फोड़ा देव में रुको मुझे जानते हो जानता हूँ नाम क्या है तेरा सत्य देव जो कभी मेरे बाप का बोड़ी काड़ वा करता था देख तुझे तेरा हिस्सा मिल जाएगा मुझे जाने दे बाकी मेरा बाप समाल लेगा ट्रासपोर्ट मिनिस्टर के बेटे हो तो अपने बाप से कहना पहले तुम्हें सभाल कर रखे क्या आरे सुनो तो ये बात याद रखना वो रेपिस्ट है मुर्डर है गैंस्ट है वो ट्रेन से उदर कर दो नमबर गेट से निकलेगा कि अपनी ड्यूटी पर हो क्या कहा तुम घबड़ाओ नहीं जो कोई आटो नहीं मिल रही है तुम मना मत करना प्लीज सॉरी मैडम आटो खाली मिले है मुझे अरजिंटल जाना है मैडम कोई दूसरा आटो ले लिजे मुझे आपको जरूरी काम करना है इससे जरूरी भी कोई काम है क्या आशकल मर्तों में कोई इंसानियत ही नहीं पची है प्रेडनेंट और्तों को भी कोई मदद नहीं करता हो बाल में कोई प्रेडने आट इंसानियत है इससे टो बाल आटो नहीं करते है सुछीजान अचूर्च दूर्पियो कि जुचीजान उसकी हरकत ने, थैंक यू, मेरे दिल में जगह बना ली थी, तर उसके बाद में उस नड़की से नहीं मिल पाया अबरा इन अटुकाने लगा दिया सिर्थ पाइक गढद कि अधिविश्व फ्रेंड है पुन बार तो आई ए सार गोल्डन राजनाम नवस्कर सर घर के बाहर ही रहो बिना जाने कि मैं यहां क्यों आया हो आप तो नाराज होगए यहां तुम भलाई के काम के लिए तो नहीं आयोगे बैठिये तो सही जानता हूँ आपको बहुत टेंशन है आप लोग अप उनको खतम कर देना चाहते हैं पर सुना है कि अगर आप चाहें तो उस हिट लिस से मेरा नाम हटा सकते हैं एक करोड़ भी साथ लाया हूँ एक लड़की का बाप हूँ थोड़ा रहम कीजिए तुम्हें पकड़ने के लिए मुझे कोई टेंशन नहीं है दूसरे ज्यादा जरूरी है तो तो वैसा ही फस गया फाल तुमें फाल तुमें तो गेहूं के साथ घुन की तरह बिस गया घुन हूँ मैं घुन मत समझो सत्यदे इसी भी पांडियन को तुमने मालपूरा में मारा था शेहर के सारे कॉलेज स्कूल के बाहर तुम्हारे ही आदमी ड्रग्स बेज़ते हैं सॉलेक कमीने सचाही चांद हो मैं ठीक है ठीक है पैसे लेकर आया हूँ गलोर दोंगा जितना चाहो उतना इसे गलत मत समझना जिंदगी में चितना भी जोखी मुठालो या चितनी भी बहरत कर लो तुम उतना नहीं कमा सकते जितना मेरे ग्याइंग के छोटा सा घौर का कमा लेता है पैसे कि पिना जिंदगी बेकार है जानता हूँ मैं तुम्हे प्रूव करो कि ऐसा नहीं है पैसा तो मैं कहीं और ले लूँगा समझ गया चलो शुरू हो जाओ तुम्हें नंगा होते वे देखकर मुझे शर्म आएगी मेरा कॉंस्टिबल आएगा उसके चेक करने के बाद फिर मिलूँगा सल्वम जी सर आज तुम लेट आए थे ना जाओ सजा भगतों सर आप अपनी शर्ट पेंड उतार दीजिए और तू भी कई बनियान में तो क्यामरा माइक नहीं चुबाया हां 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 सर माइक कैमरा कुछ भी नहीं है एए क्या करें सत्यदेव तुम अपने आपको समझते क्या हो हां मेरे ही घर में घुछ कर मुझे खरीदने आया हो यही हो तुम यूर नदेंग सत्या और आए एम पुलिस ओफिसर डी सीपी सत्यदेव तेरी तरह नहीं हूँ जो गुंडा कर्दी के पल पर कानून का खुले आप पलात करता है घुवेमेंट मुझे भरफूर तंखा देखी सब कुछ है मेरे पास काड़ावन अपने काम की विद्धर से प्रमोशन पाता है वफादार है वह पर तेरे गुर्गो को तेरे मरने के बाद मिलता है प्रमोशन वो सब तेरे मरने का इंतजार करते हैं मिना बहुत कम पैसे कमाता था लेकिन उसके मरने के बाद आज मैं हूँ डी सीपी तेरे मरने के बाद तेरे बच्चे सड़क पर भीक मांगते फिरेंगे वो तेरे मुँपर थूखेंगे अगर यहाइक में धिरुका तो इसे काट डालूगा अगर आउट चल सलेट दफा हो जा तो निकल कल बारा बजी में खुद आपको तुझे रेस करने चल जाए आसे जलो निकलो जलो जलो पैसा कम नहीं था तेरे पास तो ऐसे बहुत आते होंगे मैं तो बस अपने दिल की सुनता हूँ डैड आप ही ने कहा था न और मुसीबत यह है कि आप हमेशा साथ रहते हैं तो घूस कब लो तो मुसीबत मैं हूँ दो साल बाद वो मुझे भेर मिले लेकिन मुझे के नाम पर रेजिस्ट्री क्यों है जबकि इंस्ट्रॉल्मेंट्स तुम ही भर रही हो पर मुझे और कुछ नहीं चाहिए बच्ची की कस्टडी मेरे पास है ना इस शादी से मैं बस इतना ही चाते हूँ आम हैपी मनोज यह तलाक बस बिना जखड़े के हो जाए इतना ही काफी है लेकिन मैं तो मारे अलिमनी के लिए भी आर्ग्यू करना चाहता था चलो कोई नहीं हलो सर एसा सिर्फ हिंदी फिल्मों में देखने को मिलता है पर असल जिंदगी में एक ओटो बाला दो साल के अंदर एक पुलिस का नाम क्या है इशा हाई बेबी उस रात आप ही की वज़ा से इसकी जान बच पाई है वरना पता नहीं क्या होता है जाओगे बीटा जाओ आज़ा पिर मिलेंगे प्रिचर्ड एक फोन नमबर निकाल सकते हैं यह काम थोला परस्नल है शुर्ड अपराधि का नाम जगा नेटवर्क पोस्ट पेड़े प्रीपेड है सब निकाल लोंगा है घ्मानिका बस नमबर पता लगा लो, प्राधी ने जाल बिछा कर पुलिस को भासा लिया है, तुमने कुछ कहा, पांच मिनिट के अंदर नमबर आपके पास होगा, थांक्स, हाई सत्य यह है हेमानिका का नमबर, हाई मैं सत्य देव, यह मेरा नमबर, सोच आपको हेलो कह दो, हलो, गटु यह प्रम्यू, वे बी इंटाच, हेमानिका, हाई हेमानिका, मेरे साथ कॉफी भी नाचाओ, जिब भी तुमरे ली कंगी लेटो, क्या सले साना मनता है, हाई, पुलिस उचप मनेता है, सारी यह वस चाप लिए, प्राइड निए, लेके जा इसको, लोक अपटाब। अज तो खोल किरेक दिगत्र को मैं, लेज जलो साने को, जाने को दो नसाओ, जाप पुरी इसाँ, तु दो उस है, हाथ मन फोड़ लाँ, ओ, ओ, हाँ, ओ, ओ, हाँ, हाई, बहुत अच्छी लग रही हाँ, दीरे-दीरे हम तकरीबन रोज ही मिलने लगे, एक दिन वो बच्ची के साथ मेरे घार आई, हाई, इसका, यह है मेरा खाई, बैठो ना, हमारी दोस्तियों नस्दीकियों में बदलने लगी थी, हम एक दूसरे की पसंद नापसंद जान रहे थे, हम एक दूसरे के साथ बहुत पक्ट बिटाते थे, और ज्यादा तर ईशा हमारे साथ होती थी, इसी तरह प्यार की खुश्मू के साथ चार साल गुजर गए, और उस दौरान ओर्गन्स का रैकट चलाने वाली गैंग अपना बिजनस बहुत तेजी से पहला रही थी, जिसकी मुझे बनक भी नहीं थी. काईगर भूख लगी है? हाँ लगी है. मेरे साथ चल अच्छा खाना खिलाउंगी, ये? लब कर ये. नाम क्या पताया थे? सुन्दरी. और खाएगी? अज जिबाट टेंशन नकोगी हूँ. एक काम करते हैं, जिसका ब्लड सैंपल लाब में टेस्ट करने के लिए भेज देते हैं. एक करोड लगेंगे? आपके पती के लिए लिवर डोनर मिल गया है. उस डोनर का कुछ आता पता है. डोनर का नाम तो नहीं बता सकती. पंड तुम ही टेंशन नपोगे हूँ. सब लिगल है. जो डोनर मिला है ना उसका लिवर आपके पती के लिवर से मैच करता है. लेकिन उसने रिक्वेस्ट के लिया है, कि बाहर में उसके बारे में कुछ न बता हूँ. समय बहुत कम है मैडम. जल्दी से फैसला कीजे. चलो इसा ऑक्सिजन मास्क लगा. लोड प्रेशर चेक कर लो. जितना जल्दी हो सके इसका ओपरेशन खतम करना है. विक्टर ने एक और क्लाइन भीजा है. उसका भी हार्ट ट्रांस्परंट करना है. मिलबान के पैसे खाएंगे. माली माल कमाएंगे. जिस छोटे मोटे गुंडे को सत्या ने अच्छी रहा पर चलने के लिए जेल से रिहा कर दिया था. वो आज और्गन्स रैकेट का माफिया बढ़ गया. और वो है विक्टर मनोहा. इस तरफ सत्या और हेमानिका आप रोज मिलने लगे. मुलाकातों का सिलसिला बढ़ने लगा. साथ ही नजदीकिया भी बढ़ी. ये नजदीकिया कब प्यार में बदर गई. तेरा सत्या को बता चला और ना हेमानिका को. इतने स्मार्ट दिखोगे, भुज़ शाक होने लगेगा. कोई गला, तेरा आदा तो नहीं है न? तुमसे शादी कहे रादा है. विल्यू मैरी मी? लोगों की बातों से परिशान हो क्या? लोग, I love you. तू भी चाहती हो, तू शादी कर लेती है न? डर कैसा? इशा? इशा, तो? किसी, किसी और की बेटी है वो. यही डर है कि अलगर हमारे बच्चे होई तो… तुम मेरा दिल दुखा रही हो. आइंदा उसे तुम ऐसा नहीं सोचोगी. सत्या, I'm sorry. मेरा मतलब… इशा सिर्फ तुमारी है. तुम सिर्फ मेरी हो. और अपसे? इशा हम दोनों की है. वो तो बहुत पहले से मेरी बेटी है. जानती हो जब पहली बार कोट में मैंने उसे गोद मिलिया था, तभी से सोच रहा हूँ. सिख्स्त से वह अच्छे स्कूल में जाएगी. उसके लिए हमें रोज-रोज अप्लाई करना होगा. लाइन लगानी होगी. लगाएंगे. उसके बाद, अगर स्कूलिंग खत्म होने पर उसने बाहर जाकर पढ़ने के लिए कहा, तो पहले हम उससे मना करेंगे. फिर भी उसने जिद की, तो उसके लिए थोड़े-थोड़े पैसे बचाएंगे, वो भी आज से. और भेजेंगे, पढ़ने के लिए. मेरी सैलरी तो जानती हो ना तुम, और मैं घोज नहीं लेता, कभी लूगा भी नहीं. यह मैंने इसलिए कहा है, कि तुम मुझसे कभी असी उमीद मत करना, और यह मेरा वादा है, कि इशा के अलाबा हमारा दूसरा बच्चा नहीं होगा. जाहे मेडिकल शॉप के कितने ही चक्कर, क्योंने लागाने पड़े? इशा के पैदा होने कभी वेट नहीं किया उसने, लेकिन तुम ने तो… इसलिए तो कहा रहा हूँ, हाँ कहा दो ना. तुमसे बात करने का कोई फैदा नहीं है, जाका देखता कोई बज़र्ग है तो. बेबी गा, इशा मैला, जर्रा अपनी मा कोई पैदा है। को समझाओ, कि मुझसे शादी करने के लिए राजिया हो जाए, बोलो. कर दो कर दो दो करेंक वोलोग हो जाए, बोलो. जाए में जाए में बाइचा की है, जाए तो कहाँ पैदा जाए. तुम सच में से लिजाओगे? क्यों नहीं? तुम्ही भी तो तयार होना है ये तुम्ही एक मिनिट भी नहीं छोड़ती इसलिए तो ये मेरे दिल का टुकडा है मुझे तयार होने में सिर्फ 20 मिनिट लगते हैं इसके जागने से पहले मैं रेडी हो जाओगा तुम्हें रेडी होने में दो गंटे तो लगी जाएंगे इसे मैं ले जाता हूँ इसकी ड्रेस रखती है ना? और शूज? सब इसमें हैं इसे उठा दोगे तो ये खुद रेडी हो जाएगी गुड़ मैं ले आउँगा इसे मेरी जिम्मेदारी है अकल मिलते हैं अपनी शादी में मैं ले जाएगी अकल मैं ऒूंग झालो हालो अब लूर इशा बेबी, मेरे आने ते तुम यही रहना, ठीके, यूल बी ओके? गूल, खुम यही रहना, ऑूल, खुम यहीज सब मल्टिपल इंजुरीज, कट्स, स्लाशेज, सारे शरीर पर रहें यही इनके पापा के साथ भी हुआ है बेरहमी से मारा गया है इनकी बॉड़ी को घसीट कर यहां पर लाया गया है सर, हम बाहर इंतजार कर रहे हैं आप खुद को समझा लिया मेरिजां तुमी संप्री मामा किदर चली गई? छे साल की जिस बच्ची का सब कुछ चला गया हो उसे कैसे समझाओं कि अब वो अपनी मा को कभी नहीं देख पाएगी क्योंकि वो अब इस दुनिया में है ही नहीं जिसने एक काम किया था, मैं उसे जिन्दा गार देना चाहता था लेकिन इशा को अकेला कैसे छूड़ता? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था एमानिकान ये इशा को कभी अकेला नहीं छोड़ा था मैं भी हम इशा उसके साथ रहूगा हलो सर अपने खबरी से उसकी सारी इंफरमिशन निकलाई है सर वो तो काफी वक्त से इंडिया में ही नहीं सुनाए कि वो तुबई शिफ्ट हो गया है और नहीं उसका उसके फैमिली के साथ कोई कॉंटाक्ट है जेल से सूटने के बाद हमारे बास उसका कोई रेकॉर्ड नहीं है सर मैं अभी भी कोशिश कर रहा हूँ ठीक है कुछ और इंफोमिशन मिलेगी तो आपको फोन करूंगा थैंक यू क्या हूआ डर लग रहा है मैं हूँ ना सोच हूँ आओ रिचर्ड मैं बाहर जा रहा हूँ दो गंडे में आऊँगा खयाल रखना बस थोड़ा और आगे जाके रूप दो पापा पता अपको क्या चाहिं हो रहा है अभी जाएगे जगतरी साज दर्वाजा नहीं को लेगी नहीं ऐसा कुछ नहीं पापा अज़ा ठीक है चल जा चिंदा बत कर दो बैटो है पिछे जा उसके अभी जाएगे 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 अभी जाएगे बहुत बढ़ी कल्दी किसे भेजा था तुन्हे या तो खुद आया था बोलना सत्या दिल से काम लेता है तो कभी अपने दिमाग का भी इस्तिमाल किया कर मालो क्यों मैं था तो क्या मैं उसे कबूल कर लूँगा और तो मुझे गोली मार कर यहां से बचके निकल जाओ के तु कबूल करे या ना करे मैं तुझे फिर भी गोली तो मारूंगा ही कमाल है मार दोगे तो कैसे जान पाओगे कि मैंने मारा था या नहीं असली कातिल मारेगा तभी तो उसकी आत्मा को शांती मिले तो पड़ने बंद इसे अलब परद़ने पापा कहा है चलो देखते हैं आज इसे पहले कौन मारता है एई बेखुफ अलगट तेरे पाद दिमाग है या नहीं बाई मैं मार दूँ एई तुभाई रहे मैंने कह तुझे मारने को याद है तुझे वो दिन जब मैं तेरे घर पे आय था और तुने मुझे नंगा करकर निकाल दिया था तब से तेरी हरकत पर मेरी नजर थी और उस लड़की पर भी मेरी नजर थी उसकी बेटी को भी मैं जानता था जब तुम्हारे आत्मी ये पता लगा रहे थे कि उस लड़की के मरडर में मेरा हाथ है या नहीं वो भी मैं जानता था धनुश कोडी में शरात करने के बाद तुम मदराई में हो और संगम होटल के रूम नंबर 203 में रह रहे हो ये भी मैं जानता था और तुम इस समय आओगे ये भी मैं जानता था पता है ये सब मैं कैसे जानता था मुझे ये सारी information तुम्हारे आद्मी ने दी थी तुम्हारा वफदार जो एक बहिमान निकला नाम मत पूछना क्योंकि तुम्हें एक इमानदार आद्मी है ये तिलग अच्छा लगता है तुम पर पता है तुम्हें तुम्हारी प्रेमिका को मार कर मैंने अपने दिल की भडास निकाली है मन शान्त हो गया ये इच अब उनका स्टाइल है पता ले लिया मैंने सत्यदेव अब तुम्हारी बारी पर तुम्हें मैं मारूंगा नहीं सिर्फ इसलिए कि तुम अपने मंगेतर की याद में तड़प तड़प कर जी हो कहा था ना साप के पिल में हाथ मढ़ ड़ण हाथ मढ़ गोड़ोंचे हाथ मढ़ गोड़ोंचे हाथ हाथ बार उसे जाने ने पाए कहा पर गए है मेरी जान तुम्हे सौप्रहीं तुम सोजाओ वो मुझे बिना बताय नहीं जाते थे खेर लोग से और अभ जा नहीं अभा झाल हाँ और अभाच मुझे वो पल याद आए जब मैंने उसे आखरी बार देखा था अगर आज मैं जिन्दा हूँ तो उसकी बज़े सिर्फ ईशा है जिसके एहसास ने मुझे मौत से लड़ने की ताकत दी गोल्डन राज की घिनावनी हरकत की वज़ा से मैं डर गया था और मैंने फैसला किया कि मैं पुलिस की नौकरी छोड़ कर इशा को लेके कहें दूर चला जाओंगा अब वो मेरे लिए सब कुछ थी और मैं उसके लिए और मैं उसे अपनी कमजोरी नहीं बनाना चाहता था मेरे उपर किसे की जिम्मेदारी है सर अब मैं यह पुलिस की नौकरी नहीं कर सकता मैंने नौकरी छोड़ी और आगे के साल ईशा के नाम कर दिये मेरी ही वज़ा से तो वो दुनिया में अकेली रह गए थी पर इससे भी बड़ी एक और वज़े थी क्योंकि उसके अलावा अब मेरा और कोई नहीं था अगली कर्मियों की चुटियों में घूमने के लिए हम बहुत दूर जाएंगे इस्ट से वेस्ट तक यहां से हिमाले तक अगर जिंदगी के असली रंग देखना चाहते हो ना तो किताब से बार आओ जगए जगए पर जाओ अलग अलग तरह के लोगों से मिलो तभी तुम सीख बाओगे कि जिंदगी कितनी खूबसूरत है तो मैं खुद को जानने का मौका मिलेगा खुद को ढूंड पाओगे तूर इस्ट स्वारी भीया इशा आजाओ ट्रेन से चलेंगे तुम जहां कोँगी वहां तक जाएगे यह देखो इंडिया का मैं वही है इसमें अब पर जहां उंगली रखोगी हम वहां वहां जाएगे ठीक है ये सफर वो सबना था जो मेरे पिता ने मेरे साथ देखा था और अब जिसे मैं पुरा कर रहा था एक पिता और एक बेटा दोनों बन कर मैं इशा के साथ हिंदुस्तान की कई जगों पर गया हम राजस्थान गए गूंते गूंते हम सिक्किम तक पाँच गए इशा को वो जगे बहुत अच्छी लगी और उसने सिक्किम में ही रहने की जिद्धान दी इशा ने वहीं पढ़ाई के लगए ने बहुत अ कि जगे में ही यद्धान अच्छी इशाल कि जगे बहुत लगए अच्छी दीदास्णी देब्स चार साल बाद हम बापस अपने घर लौटाए ये तुम क्या करे हो मेरे बीटी वही से किट्नाइप होई है 24 गंटे हो गए है फिर रौती के लिए फोन भी नहीं आया लगता है कोई और ही मामला है पुलिस कामप्लेट की है वो लोग उसे खोज रहे है इस बात को पूरे दो दिनों चुके है मुझे बहुत ढर लग रहा है जब पता लगा कि तुम आ गए हो तो भागा चलाया मेरी कुछ मदद करो प्लीज दोस्त निलेंजना ही न उम्र पंदरा साल है प्लीज दोस्त जेनने स्टेशन से कोय अमतूर जाने के लिए ट्रेन पगड़ने गए थे वह काफी भीड थी मैं और बीवी फोन पर थे मेरी चोटी बेटी यंदिली आगे आगे थी पूटी किसमत मैं फाल्तु में अपने बॉस के साथ फोन पर जगड़ा कर रहा था और बात में देखा तो निलंजना गायम थी वलग जबकता ही मैंने पूलीस को बताया और खूब जगड़ा किया पूरा स्टेशन चान मारा उसका नाम लेकर बुलाया पर कोई फायदा नहीं हुआ पुलीस ओफिस है कौन है एसी पी जानड़ी का उस्ता शार तुम जानते होगे मैं पता करता हूं कुछ कॉल्स करने पड़ेंगे नहीं दोस्त सिर्फ फोन करके मत छोड़ देना है तुम खुद कोशिश करो भी ना तो जरूर मिलेगी यह मेरा यकीन है प्लीस दोस्त मेरी मदद करो निलंजना को वापस ले आओ पापा उसे ढूंड कर वापस घर लेओ पुलिस की जस नौकरी को मैंने चार साल पहले इशा की सलामती के लिए छोड़ दिया था उसे मैं नए सिरे से शुडू करने जा रहा था अपनी बेठी के लिए मैंने पुलिस के जूते उतारे थे और उस दिन अपने दोस्त की बेठी के लिए मैंने वो जूते फिर से पहन लिये और जुर्म को खत्म करने के लिए वापस आ गया शलाव साब मुझे एक लड़की चाहिए क्या साफ जब आप पुलिस में तब कित्री लड़कियों का उफ़र दिया था अब तो नहीं लिए आपने दोस्त की बीटी है बताएए न सर्ण नहीं रेलवे स्टेशन से उसे किट्नाप किया गया था उस इलाके में कौन है जो एदंदा करता है अली है कौन अली या अली मदद अली यह उसका तक्या कलाम है यह वही हो सकता है एक लड़की को खुजने के लिए इमानदार पुलिस वाले को यह पता होता है कि किसका दर्वाजा खट खटा है यह अली मदद अली लेकिन च्यूं कहा वो मनहीं जानती मझेर उससे मिलना है वो इस लड़की को ढून रहा या सच में मुझसे मिलना चाहता है वो लड़की किसको बेचता है का लिया सुवी जल्दी और लड़की को लेके जा गल लही अभी आ भी वो जो पीछे लाज टेबल पर है ब्लू जीन्स, भगवे कलर की शर्ट में गले में लाल धागा पेना है वो भी अली के साथ काम करता है वो अपने फोन पर किसी को कुछ दिखा रहा था मैंने देखने की कोशिश की उस पर एक फोटो थी लेकिन धुनली थी क्योंकि फोन चाइना मेड है यह क्यों बादा है, तुम पोल खोल दोगे आज कल ऐसे गुंड़े नहीं होते हैं नमक और मिर्ची इदर मौजूद है अभी एक्शन में उसका तड़का मारेगा चीर्स तुम भी बड़े अचीबात में दिखिते हो जारू की दुकान बड़ने पहली बाद किसी को जूस भीते देखा है शकल से तो नहीं लगता कि तुम घरीब हो लेकिन उससे क्या फर्क पड़ता है अरे बिटा, कहां चले? रिचर्ड में अली की बताई हुई कार के पीछे है मेरे पास अली का फोन है जिस पर कार वाले का नंबर है तुम भी पता करो वो कार कहां पर होगी अली के फोन से उसे कौल करता हुई अली के फोन से मना किया थाना? रुको रुको पुलीश चेकिंगे आने दो सर, बच्ची बिमार है अच्या, इतनी रात को कहां से आरह हो? नंदन वांसे, रचल्दी में हो सर और रहते कहा हो? बस यही पर, पास में स्वी रोड पर बड़े मौके पर कौल लगा? रुको रुको सर एक वाइट बीम्डव्यू एक सिक्स इधर से गई है? हाँ सर, अभी आभी यही तरफ गई हूँ थैंक्यू झाल रिचर्ड, अब अपनी टीम को 117 राधा कृष्णा रोड पर भेजो अगर कुछ चेंज हुआ तो कॉल करूँगा ओके सत्या अब तो कुछ पर भेजो अचानक मुझे वहां विक्टर दिखाई दिया, कुछ अजीब लगा, इस केस को मैं जतना सोच रहा था, वो उससे ज्यादा खातरनाथ था क्या दिया स्टू? बेंजोडाइजपीन, मैंने बहुत छोटा सा डोस दिया है, ठीक है एक और दे दो, और इससे आदे गंटेकली सोने दो, ठीक है, इंट्रावीनस से दवाई दो, और हां, आर्ट रेट चेक करते रहे ना डॉक्तर ने का आए, इससे थोड़ी बेर और सोने तो, क्या हुआ रे, हां, इसका तो आजी ऑप्रेशन होना था ना सर पूछ रहे थे, कि सैंपल में कोई डाउट तो नहीं नह, बिल्कुल नहीं, इस लड़की बरावर मैच करती है, कल राती इसका टेस्ट किया है, यही काम आएगी, समझा अरे यार, यह तो 14-15 साल की लगती है, यह सही है क्या अरे यार, वो 2-3 दिन में आ जाएगी न, दूसरी वाली, सुवासनी, US वाली, 28 साल की है, वेट करो उसका, कुछी दिनों की तो बात है अगर वो नहीं आई तो, अमेरिका से आना है, अगर आ गई तो उसको भी उठा लेंगे क्या विक्टर उस लड़की को दुबई में किड़नाप नहीं कर सकता, यही हमारी लिए भी ठीक रहेगा सर की दुबई में बहुत जान पहचान है, बुर्खा पहन कर उस लड़की को वहां से निकाल लेंगे अगर वो नहीं आया, तो आपनी खोल देंगे इसको यह लड़की हमें नहीं चाहिए, इसे तुम ही रखो और इसके साथ तुमें जो करना है करो मेरे एसाब से यह करेक्ट मैच नहीं है अरे यार, यह लड़की मिल गई है, और करेक्ट मैच भी है अब तू सिखाएगा डॉक्टरों को आने दो, वोच लेंगे हलो चल रहे है, तयार हो जा, एक देल पार्सल करने का है यह साई तयार ही हो चुकी है उसके बाद मैं अपने पुराने स्टाइल में आ गया कौन है तुम? डॉक्टर, क्या? डॉक्टर सत्या, वेक्टर जानता है आईडि? आईडि नहीं है, घर पर भूलाया हूँ, वेक्टर नहीं भूलाया मझे, सच्च मैं, आड्सरजन, डॉक्टर हूँ, यहीं का पता दिया था और कहा था कि पेशिंट तियार है विक्टर को फोन करके पूछ लो पर पता नहीं क्यों उसने फोन नहीं किया कि एक काम करो सीधे जाकर उपर जाओ कि अगार्इब करने उर्प नहीं पुलीस एवो इजय करने पांशे फेसे हैं फतानी देलीन हुए कोम आरे था ओर सकता है। जाहिए देखाँ कर दो वो बड़िस बला आया, मैं तेखृंग भाया जाहिए, खड़िस पन्चाए कि अपने जगह से हिलना मत इसी ए डॉक्टर बने थे तू? कि यूबस निकालो इसे मैं लेकर चाहूँगा चल्दी निलंजना को डूने में छे दिन लग गए पूरे छे दिन पर शुक्र है वो मिल गई गुड रिस्पॉन्स ऑफिसर्स थैंक यू फर कमिंग सत्या पुलिस फोस ने मेरी बहुत मदद की खास तोर पर रिचर्ड की टीम ने लेकिन प्राइवेट इंवेस्टिकेशन का भी बहुत बला हाथ था मैं आप सब की बहुत इज़त करता हूँ आप बहुत अच्छी आफिसर्स हैं वैसे गैर कानूनी यूमन ओगन्स का कारुबार है यहां लोग अंगदान मर्जी से नहीं करते और ना ही शिकार को बेहोश करके चुराई जाते हैं बलकि ओगन्स को पाने के लिए शिकार को किड़नाप किया जाता है और मार दिया जाता है ये human organs का racket चलाने वाली बहुत बड़ी gang है और उनका leader है विक्टर मनोहर आपने तो शायद उसका नाम भी नहीं सुना होगा पर मैं उससे personally जानता हूँ SCRB में उसके records मौझूद हैं वैलूर जेल में Matthew Operation के दौरान मैं उससे मिला था उसके बाद मैंने कुछ दिन पहले उससे देखा उससे देखकर ताज्यूब हुआ विक्टर के सारे records चेक करो और उसे arrest करो सत्या, soup up, कमाल कर दिया तुम यहां कर बैठ न विक्टर के लिए बारन जारी करो, let's get अब विक्टर की शिकारी निजार एक जवान लड़की पर है नाम सुहासनी है, वो चन्नाई की रहने वाली है फिलहाल वो यूएस में है पर चार दिन बाद लोटने वाली है जैसे ही वो एइपोट पर उतरेगी, वो लोग उसे किडनाप कर लेंगे क्योंकि कहीं पर कोई मरीज एक दिल के इंतजार में है अब हमारे पास उस मरीज को ढूनने के दो तरीके हैं निलंजना और सुहासनी का बलड ग्रूप उससे मैच करता है और दूसरा उसका एक दलाल है जिसका नाम अबुल है उसकी कार का नंबर मुझे मालूम है और जिने की इच्छा है या उपर जाना चाहते हो अभी तो मैं और बहुत साल जीना चाहता हूँ मैं एक नंबर देता हूँ जो हमारे बहुत काम आ सकता है नाम है विक्टर वो जिस धंदे की दलाली करता है वो है यूमन और्गन ट्रांस्प्लांटेशन मुझे बताया गया कि तुम मेरा काम कर सकते हो तो हम बात कर ले पैसों की जरा भी फिक्र मत करना अगर तुम ये काम कर पाए तो मैं जिन्दा रहूँगा पर अगर नहीं कर पाए तो खेल खतम वो एक लड़की है आज वो शेहर में नहीं अमेरिका गई होगी आने में कुछ दस एक दिन लगेंगे उसके आते हैं उठा लेंगे उसको उसके बाद दो दिन में उपरेशन हो जाएगा जहां इतने पैसों का लेन दिन हो निलंजना को किटनाप करके रख लिया था अब तो निलंजना भी उनके हाथ से निकल गई है जब अली जैसे लोगों का हम जैसों से पाला पड़ता है तो हमें देखते ही उस तरह के लोगों की पैंट गिली हो जाती है पर मैंने वो जगह बचा कर थोड़ा हट कर गोली मारी तोटल छे राउंड फायर किये हैं मैंने ये मेरी गन है मैं सरंडर करता हूँ पुलिस फोर्स को तुम्हारी ज़रूरत है सत्या अब उस गैंग को खत्म करो आफिसर्स आज की मीटेंग खत्म हो लिए थांकिव वेल मन चाट कल सुबह नौ बजे मिलते हैं करो अब तो बजेए अब आपको यह अधा गंटा पहले आना चाहिए था अब दो आपको यह आद्धा पहले आना चाहिए था लेकिर मैंने जरूरी है वह वह वाट्स आप्रब्लम माला मैंने रास्ते में फोन किया था और किसे ने इट्सोखे लेकिने सी वाट्स ने डू खुबसूरत लट्टी थेखी ने की शुरूर खुबसूरत लेके फादेदे जरूर है वैसे एक सीट है आपके लिए एकोनोमी में नेहीं पर बिसनस क्लास ने यह वी नपार जब अज़तान और स्वेम कि अवी टॉरेता है? अब अच्छे अढ़ अदीता है लुक का अब आख दुट गो मैंनुम्हें का लुट उन्वावटा है… और भॉप अपकरेड अपक्रेड है, तो इसका मसा तो थाना चाहिए ना? चीर्स! Excuse me, you're okay. Oh my god. Need any help? इस कमभखध मुर्टी को भी तब ही आना थे जब इतना हैंसम आदमी मेरे पकल में बैठा हुआ है. Please, यह मेरी तरफ ना देखे. Are you okay? मैं कुछ चिब. यहाँ एक pressure point है. इसे दबाने से, यू feel better. हाई, क्या अंदाज है. और थोड़ा दर्द होगा. ओ, शक्ल से तो अंग्रेज है, लेकिन बोलता हिंदी है. अच्छा लगेगा. ट्रस्ट में. अब जितना भी दर्द हो, हाथ में छोड़ना. बस कुछ सेकेंड जार. बेटर? गुड़, अब आराम करो. लेकिन ये है कौन? आउ, आई ये डॉक्टर? कौन मैं? कोई चांस ही नहीं. इसको पटाना पड़ेगा. क्या जोड़ी लगेगी हमारी? लव और वॉमिट. इंग्लिश टार्टी तो ठीक ठाक है. लेकिन अगर हिंदी में टप होगा, तो क्या होगा? उल्टी के बीच पर अपता प्यार. ची? अब आपको ठीक लग रहा है? आप इतनी अच्छे हिंदी कैसे बोल लेते हैं? वो इसलिए बोल लेता हूँ क्योंकि मैं हिंदूस्तान ही हूँ. पर इतनी अच्छे नहीं है. प्रीज इस्क्यूस में? हाँ, इस्क्यूस में भी बोलता है तो जान निकल जाती है. काश में उसका आइपैड होती. खंब से खंब मुझे चूटा तो. उसकी एक गातल स्माइल. वो बगर में बैठावा था. यही सोचकर मैं उसकी दीवानी होती जा रही थी. और सोच रही थी कि यह कितना हैंसम है. हमारा प्रीम कुछ टेक लिए दुबै ये एपोर्ट पे रुका. और मैंने भी ठान लिया था. कि मैं उसे एक पल के लिए भी अपनी आँखों से उचल नहीं दूगी. पता नहीं ये मुझे दुबारा मिले या ना मिले. कई बार लगा कि वो मुझे से बात करेगा. फ़र ऐसा हुआ नहीं. फिर भी मैंने हिम्मत नहीं हारी. हाई बेबी. येस. स्वीट हाट. मैं जानता हूँ. 12 मिस्ट कॉल्स. मैं अगर बात कर सता तो क्यों नहीं करता? ओके, स्वीट हाट. जल्दी मिलता हूँ. ओके, I love you. बाई. एकॉनमी से बिजनस क्लास में मुझे इस लिए जगे मिली थी. किस हैंसम के लव कॉन्वसेशन सुनने पड़े, ये मेरे लाइट नहीं. ओके, तो कल शाम शार बजे, 4 पीम. कहा में लेंगे, सर? कॉफी शॉप. सुहासनी, तेरी दाल यानी गलेगी. रिचर्ड की टिम कहा है? अलो सर, रिचर्ड? वो आ रहे हैं. है सत्या, फ्लाइट के सफर कैसा रहा है? हिलता डूलता. आजकल फ्लाइट में उतना रिस्क नहीं है, जितना की रोड पर चलने से. उपर आपको कोई गाड़ी आकर टककर नहीं मारती. जबकि हमें जमीन पर हेलमेट वेन कर घूमना पुड़ता है. क्योंकि उपर रोड तो होता नहीं है. शट आप. ए, लड़की को एरपोर्ट से क्यों ने उठा लिया? नहीं विक्टर, जिस आद्वी ने हम पर हॉस्पिटल में हमला किया था, वो लड़की उसके साथ थी. नहीं होता है. झाल झाल झाल, झाल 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 हेलो सर लेफ्ट साइड से सेकंड हुँ ठीक से पैचान किये ना इसी भी समय कुछ भी हो सकता है बी केफुल और वाच्छ लाइक काॉक सर कॉक नहीं होता है कॉक या होक मैं जो कहूं मेरी मर्जी में तेरा बॉस हूं याद रखना बॉस मेरी बात समझ रहो ना अपने पीछे कि आखें भी खुली रखना सरा आखें तो पीछे नहीं होती है कि बॉस इस अल्वेज राइट काम पर लगो मैं चलता हूं अभी तक आपने शादी क्यों नहीं की मैं भूत्नियों से डरता हूं को फोन को सालेंट पर रखना बोलो डियर डिनर के लिए लेट हो जाए फोन क अथ्या नोगों ने चेक कर लिया है सुआस नहीं रहती है यह लोग सम्भाल लेंगे ठेक है अच्छी तरह नजार अपना है लेट्स गूब गिए हाई सर्फ क्या मैं यहां बैठ सकती हूं या आप किसी का इंतिजार कर रहे हैं थैंक यू थैंक यू यह कोइंसिदेंस नहीं है आप फोन पर मीटिंग पिक्स कर रहे थे मैंने वह सुना था फ्लाइट में मेरा मन नी माना और आपकी मीटिंग हो गई ना हो गई गूगल मैंने आपके बारे में कूगल किया था कुछ पता चला उसके बाद मुझे और जानने की इच्छा हुई क्योंकि पता था आप यहां होंगे तो मैं चली आई फ्लाइट में तुमने ऐसा क्या देखा जो मुझे ढूनते हुए यहां तक पहुंच गई आप में एक जादू है मैं आपनी जिन्दगी में कई लोगों से मिली हूँ और आप यहसा कोई नहीं मिला और अब मैं आपको चाने लगी हूँ सबसे पहले आपके बारे में और जानना चाहती हूँ कि गोगल ने जो कहा है सिर्फ उतना ही है यह उसके अलावा भी कुछ और है जिससे पता चले कि आपकी शक्सियत क्या है और यह सब जानने से पहले हम कॉफी पिएंगे लेकिन वो जो अभी सरूरी नहीं प्रढ़ा सोच समझ कर वक्त निकालकर हम दोरों कॉफी पर मिल सकते हैं तब रसाइड करेंगी कि हम दोस्त हो सकते ही यह और अगर दोस्त हो गए तो डिनर पर जाएंगे लंच करेंगे और घूमें ने फिरेंगे और तब फिर सोचेंगे क्या कि हम हम सफर बन पाएंगी या नहीं अभी तो तुम कॉफी पियो बागी बातें बाद में करेंगे हो सकता है सच्चाई जानकर तुम्हें निराशा हो सिर्प निराशा होगी न मैं संभालोंगी अगर कोल्ड कॉफी लंबे ग्लास में मिली तो और वक्त मिलेगा यहाँ पर एक मर्डर होने वाला है देखना है तो देखो आखें बंद करनी है तो मर्जी तुम्हारी है फोन पर रिकॉड करना चाहते है तो कर लो परमिशन मैं देता हूँ विक्तार विक्तार कर दिंग विक्तार करना कई कर दुन झाल अकोचके और्मकाराणा जाल अंगा ये एक पाना अंग हुआ है यहाँ अंगा इसका पाना है यहाँ जहाँ अंगा है यहाँ झाल इसका उहाँ कर दो कर दो हुँआ रे यह लोक चल, चल, चल और जानना जाती हुँ मेरे बारे में मेरे साथ रहना यह है कौन जो अपने प्लान की वाट लगा रहा है वह एकमानदार और जहाबास पुलिस अफसर है नाम क्या उसका नाम सुनेगा तो पैंट में सूसू कर देगा सत्य दियर अब तब्यत कैसी है ठीक है कम्प्लीटली नोन मरी और तुम आयो की कॉफी लंच डिनर सारे प्लान फेल हो गए तुमने मेरे बारे में ऐसा तो नहीं सोचा होगा न अगर मैं नहीं आती तो आप चले गए होते इस सब जगड़े की वज़े कहीं मैं तो नहीं बिल्कुल तुम ही हो वो तुम्हारे लिए आये थे उन्हें तुम्हारी तलाश थी उनमें से एक मुझ से मिले आया था बागी तुम्हारे लिए आये थे एक तीर से दो शिकार टाइप्स यूनो नहीं क्या हो सकता है उन्हें मेरी तलाश क्यों है अब यह सब मत सोचो मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगा पर तुम्हें वहां रहना होगा जहां मैं कहूँगा यह कुछ ज्यादा नहीं है तुम उन्हें बिल्कुल नहीं जानती और जहां तक मैं उन्हें जानता हूँ, वो बहुत ख़तरनाग लोग है हमारी फ्लाइट की मीटिंग पहले से तैथी क्या? लेकिन आपने ये कैसे दिया? सिर्फ तीन फोन कॉल्स और तुम मेरी बगल के सीप में थी, सिंपल बेबी डालिंग स्वीटार्ट पोन पर कैसे कह रहे थे, फ्लाइट में? कौन थी वो स्पेशल लड़की? अगर आप शादे शुदा है ये कोई और लड़की है, तो मैं आपके बीच में नहीं आऊँगी क्योंकि वो ठीक नहीं होगा और वैसे भी, आपके और मेरे बीच मुझे कन्फ्यूशन नहीं चाहिए आपकी शादी हो गई ये क्या? मुझे लगा था कि मैं शादी शुदा हूँ, लेकिन ऐसा था नहीं क्या आप दोनों अलग हो गए है? आपको कोई बच्चा है क्या? तब ही, बेबी डालिंग स्वीठार्ट उसी को क्या रहे थे आप, आपकी बेटी है आप समझी, आप एक बेटी की पिता है, राइट? रॉंग, आगे देखो, सिग्नल मैं कोशिश करता रहा कि वो मेरी पिछली जिन्दगी के बारे में ना जान पा है पर उसके सवालों ने मेरे पुराने गाह फिर से ताजा कर दिये प्लीज कम अगर मैं आपके साथ रही तो आपको प्रॉब्लम होगी, इससे तो अच्छा कोई और चारा नहीं है, तुम काम पर भी नहीं जा पाओगी, घर चलो यह सब कब तक चलेगा? जब तक तुम मेरे साथ रहोगी, वो तुमें छूबी नहीं पाएंगे सत्या उस लड़की को जानता है क्या? वैसे तो वो सब लड़कियों को जानता है जिनको हम टार्किट करते हैं, समझ में नहीं आता अभे, मुझे जानता है वो, इसलिए वाँ बैठा था, उस दिन उसने मुझे देख लिया है, नर्सिंग हम आया था न, उसी दिन, इसलिए ये सब हो रहा है, इसलिए सब ठीक है ने सत्या, थोड़ा दर्द है, पर ठीक हुटाएगा, और कुछ नहीं है, हमारे आदमियों को उसे पकड़ लेना चाहिए था, वो चुक गए, उन्होंने कोशिश की थी ऐसे भेड से भरी कॉफी शॉप में, किसी की हिमत कैसे हो सकती है, कि वो खुले हम तुम पर हमला करे, उसने देख लिया होगा, कि मैं साथ हूँ, या ये खबर किसी ने उसे दी होगी, कि मैं वहाँ पर बैठा हुआ हूँ, जाते हुए उसने मुझसे कहा था, कि वो फिर आ नहीं तो, आप अभिशेक बच्चन की दूर की भेहन तो नहीं, नहीं, हाइट देखकर ऐसा लगा, 510, 510, माइग गॉड, जर देखकर बताओ कि अगले सिग्नल पर ट्राफिक है या नहीं, मुझे उदर से घर जाना है, ये बहुत मजा किया, जोकिंग, तैंक्यू रिचर कुछ ओफिसर्स को यहां छोड़ दो, बाकियों को भेज दो, यहीं हो, मिलते हैं, हाइ स्वीथार्ट, क्या हुआ था, कुछ भी तो नहीं, प्रामिस, प्रामिस डालिंग, यह है मेरे बेबी डालिंग, स्वीथार्ट, सब कुछ, इशा, इशा, इनका नाम सुहासिनी है, ह इशा, सुन, सुहासिनी कुछ दिन हमारे साथ रहेंगी, इन्हें चोटी सी प्रॉब्लम है, हम इनकी केर करनी है, इसी टोकी, अफ्कोस, पापा, प्लीज काम, प्लीज काम, तुम्हारा कमरा उस तरफ है, यह किसकी तस्वीर है, यह तस्वीर मेरे दादाजी की है, आईये न, मैं अपना कमरा दिखाते हूँ, शूर, आईये, आईये न, बहुत प्यारा कमरा है, यह किसकी तस्वीर है, यह मेरे ममा की तस्वीर है, पापा केते हैं, ममा तारा बन गई है, I'm sorry, पिटी, it's okay, इशा कहाना कहां, मुटा, बुछ पचलेगा, Please feel comfortable, तुम जब पचाओ, यहार है, संतियो, इशा कहारी है, यह तुम जब पचाओ, यहार है, संतियो, आईये, बहुत प्यारी है, इसा क्या हुआ है, वो लोग मेरे पीछे क्यों पड़े हुए है, अच्छ तो बताईए, जानना चाहती हो, क्या हुआ विक्टर, असल में हरजे के पुलिस है, यहां मेरी जान हलक मेट की है, और तुम वहां अपनी बीवी के साथ, पीछ हाउस में कुल छर्र उडाने में लगे हो, सीधे सीधे बताओ, यह काम हो पाएगा या नहीं, पहले मैं लड़कियों के और पैसे ले लो, जहां कहोगे, वीलचेयर में बैट कर आऊँगा तुमसे मिलने, बोलो कहां आओ, 231st C Crossroad, वो लड़की इस वक्त इस पते पर है, और वो जिसका घर है, वो है सत्यदेव, IPS, अहां सर, बिल्कुल सहीगा, MG Road के कॉफी शॉप में वो उससे मिली थी, तो क्या, उन दोनों का चक्कर चल रहा है, नहीं, ऐसे कुछ नहीं, अगर जरूरत पड़े तो मुझे बताओ, मैं और आगमी भेज दूँगा, कैसे भी उससे वहां से निकालो, थोड़ा टाइम तो दीजिए सर, तुम जो माग रहे हो, वहीं तो नहीं है मेरे पास, अगर मैं इस दुनिया से गया तो, तुम्हें भी साथ ले जाओंगा काहे जलो मैंने बाकी पुलिस वालों को वापस भीज दिया, और उन्हें अगली सुबह आने के लिए कह दिया सब ठीक है ना? हाँ सर, बताई अब क्या करना है? अपनी अपनी जगह पहुचो, दवाल, एक के पीछे तुम, और दूसरे के पीछे तुम, एक गली में या दूसरी गली में कोई भी आता दिखे, मुझे खबर करो, पुचाहे गली का कुटता ही क्यों न हो, इस वायरलेस से सिगनल करो, और हर आदे घंटे में बात करो, मैं आपको गुड़ मॉर्निंग बोलता रहूंगा सर, गुड़ मुझे खबर आदे खबर है कि अजय को दो अजय को प्रेंगा, कि अजय का लग जाना है, कि अजय को दो सा फॉकर लिए कर दो!! विक्टर को मैं जतना जानता था, वो आएगा, उसे लेने आएगा, और वो जब भी आएगा, मैं रेडी रहूंगा हमारे आदमी उसके घर के सामने तयार बैठे हैं, बताओ क्या करना है सत्या मुझे अच्छे से जानता है, वो जानता है मैं आऊँगा, चलते हैं, मैं बताता हूँ सर अलर्ट, सर एक ब्लाक स्कॉर्ट को घर की तरफ आ रही है तुम लोग क्यों आयो, विक्तर के कुट्टों, वो अपनिंग सही नहीं है, कुछ ठीक नहीं लग रहा, कहीं कुछ लफडाना हो जाए, सर बावुराओ आप ते यह ही रहते हैं, यहां इस नाम का कोई भी नहीं है, चलो आप निकलो यहां से, सुआमी को क्या बताएंगे, सर उसने तो यही पता दिया था, गलत पता बताया होगा, सर आपका नाम लिखा है, पड़ नहीं सकते, इससे बात करना फालत हुए, चलो, ए रुख जामत, ए जो लड़की तेरे घर में है, उसे बार भेज, नहीं तो कांट धानेंगे, तुम्हारे घर में लड़की नहीं ह जो यहां खोजने आये हो, मेरे अलावा यहां और कोई नहीं है, अगर होता, तो भी उसे बेजता नहीं, घर में जाकर चक कर लो, मिल जाये तो ले आओ, पर याद रखो, मैं रास्ते में खड़ाँ, और अगर तेरे हिसाब से किसी को मरना है, तो तू है, पूरी तयारी में है, लगता है, गर में और लोग भी होंगे, यहां रोकना ठीक नहीं है, मुझे डर लग रहा है, मैं तो जा रहा हूँ, चलो, इसे मरना है तो मरे, आम तो चलते हैं, चलो, मैं आओंगा, दस हाथ भी और ले क्या होगा, देखता हूं तो कैसे सोता है, आजा, उसने काना बा पछाओंगा, तो विक्टर, आगे क्या सोचा है, पर क्यों मुझे तो आज स्कूल जाना ही पड़ेगा आज मेरा पोईटरी रसाइटल है टीचा ने कहा है मुझे आना ही होगा प्लीज पापा बोलो विक्टर कब आ रहे हो बताता हूं क्या बाल बाल सफेद हो गया बुड़ा हो गया सकते है बाल की सफेदी तो कल तुमने कॉफी शॉप पर देखी लियोगे विक्टर कुछ और देखना चाहते हो तो सामने आ जाओ चलो मान लिया बड़ी जान बाकी तुम है मगर एक मिनट और रुकते न तो खेल खत्म था बिल्कुल तुम्हारा खेल भटी तुम्हारी कमीज थी सत्या एक बार फिर सामने आओ तुम्हारा भी कुछ नो कुछ भटेगा अच्छा खासा पुलिस की नौकरी छोड़ कर कहीं चले गए थे फिर अचानक क्यों प्रकाट हो गए वो भी इतने साल बात वैसे अची बात है मुझे तो बहुत खुशी है वैसे एक बात पूछनी थी वो तुझे चाहिए क्या नहीं ना तेरी गलफ्रेंड है नहीं ना तो फिर क्यों सत्या खुजली है वैसी नहीं जैसी तुम सोचते हो वर्दी की खुजली कच समझे सहामाज गया मैं भी तेरे जैसे ही हूं सत्या मुझे भी खुजली है बहुत साल पहले तुने समझाया था मगर मैं तेरी बात समझना चाहता नहीं था तो क्या है ना, लाइफ में आगे बढ़ जाओ फिर उसके बाद वापस आया नहीं जाता मुम्कीन ही नहीं, हो यह नहीं सकता समझा सत्या बहुत अच्छी तरह सही कहा तो आप क्या सत्या क्या है राद है? मिलते हैं, आजब परानी दोस्ती के लिए तुझसे क्यों मिलू मैं, तु कोई बहुत बड़ा डॉन है, बड़ा आदमी है, नहीं न मुझे तुझ पर भरोसा था सत्या पर तेरी इस हरकत ने मेरा दिल तोड़ दिया तुझे लेकर मैंने कितने बड़े-बड़े प्लान्स बनाये थे मगर तुने मेरे गैंग में घुसकर मेरी ही मट्टी पलीद कर दी मुझे वो धोका याद है सत्या, याद है मुझे मैं अपना फर्ज निभा रहा था विक्टर और तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे तुम और तुम्हारे आदमी कोई सच्चाई खिटे के दार और दूद के दोले हैं तुम्हारे कुरूप का हर आदमी और तुम भी एक नमबर चलो मान लिया इसलिए मैं थोड़ी देर बाद तुम्हें फोन करके यही बात तुमसे कहूंगा कि मैं भी अपना फर्ज निभा रहा था आगे बोलो मैंने उसे उठा लिया सक्या समझा ने मैंने उस लड़की को उठा लिया है सक्या अब समझ में आई तुम ठीक हो सत्या सब ठीक तो है ना सब ठीक है सॉरी बता तुने कैसे उठाया है विक्टर डरा या नहीं जाके चेक किया या नहीं मतलब वो घर में ही है ना बोल विक्टर मैं ही तो बोल रहा हूं कबसे तु बोल विक्टर बोल विक्टर बोलता रहेगा तो मैं क्या सारा दिन बोलता रहूं कुछ तो गड़बर है सत्या जार तुझ में वो पहले वाली जो बात थी ना वो नहीं रही बुड़ा हो गया है, आवाज का दम चला गया है क्या हो गया सत्या यही तो मैं भी सोच रहा था वो क्या है न, मैं बताता हूँ असल में यह फोन कॉल वेगारा यह तो पुलिस ट्रेस कर लेती है, है के नहीं अब हम इतनी देर से बात भी कर रहे है क्या वो अट्रेस नहीं किया नहीं वो, अगर किया होता तो तुम्हें पता लग चुगा होता कि मैं कहां पर हूँ दस सेकेंड में यह फोन बंद हो जाएगा थुड़ देर पहले, मैंने एक बात कही थी याद है सत्या, कि मैंने उसे उठा लिया है वो वात आप कहनी चाहिए थी तब बंद आता तेरी बेटी के स्कूल से बात कर रहा हूँ मैं दुबारा फोन करूँगा सत्या उस तरह भूलो, मेंन रोड की और जाने वाले सारे रास्तों को ठीक से चेक करो इस मुक में सारी गाड़ियों के नंबर लिखो मेरी लास्ट कॉल का लोकेशन बताओ स्कूल पहुचे, अपनी एक टीम को स्कूल भेज देता हूँ बच सत्या, कहीं ये कोई ट्रैप ना हूँ इसलिए तुम ज़रा घर में ही रहना ठीक है अभी किसी का फोन आ रहा है, मैं तुम्हें कॉल बेक करता हूँ ओके आप बोलो फिलिप सार, रेस रूटेट टू फाउंटन हेट स्कूल सार थैंक यू फिलिप बेसी की टीम के पांच आदमियों से कहो कि वो फाउंटन हेट स्कूल जाए अब हमें निकलना है, जरा जल्दी स्कूल जल्दी तुम्हारा नाम क्या है? ए जल्दी करो जल्दी एमुलेट सावे इंक वास्पिटर ले जाओ जल्दी से सर मैं यकीन के साथ तो नहीं कह सकता पर विक्टर के आद्मियों ने ही इन पर हमला किया होगा सर हमने हर जगा नाकाबंदी करवा दिया लेकि जाओ जाओ ठीक से पताओ क्या हुआ था सर गामटाब मास्टों आए थे और उनमें पहले सर इनके उपर हमला किया सर उनमें से एक में आद्मियों था और वो बज्ची को उठा कर सर उस तरफ लेके गए स्कूल पहुंच गया क्या है विक्टार देख तुझे एक गंटे का वक देता हूँ तेरे साथ बैठे ने वो खुबसूरत वाली है पहले उसे मेरी पताई जगे पर ले जाकर छोड़ दे उसके बाद मेरी पताई दूसरी जगे पर आ जाना और अपनी छोटी वाली को ले एक घंटे के अंदर अगर खुबसूरत वाली मेरी गाड़ी में नहीं चड़ी तो तेरी छूटी वाली को पार्सल करके तेरे घंपे कोरियर कर दुआ विक्टार इसनों मेरी बच्ची को मत कसे इट एलाइट तेरी मेरी है तेरे मुझ से दो ही शब निकलने चाहिए कहां आ और फिर कभी आराम से बैठ कर बात करेंगे तो मैं तुझे बताओंगा कि हेमानिका ने मरने से 10 सेकिंड पहले क्या कहा था ठीक है ना सत्य अब तक मैं जोट के साहरे जी रहा था कि हेमानिका को गोल्डन राज ने मेरी इमांदारी की वज़ा से मारा है जबकि वो मेरी हमाव कर दो विशा है इशा, ओमाइगाड, उसने आपको जहां भी बुलाया है, वहां पहुंचते ही, मुझे जाने दीजेगा, मैंने ही जाती ही, मेरी वज़े से इशा मुसीबत में पड़ जाए, प्लीज, प्लीज, सोहासिनी, ये जरूरी नहीं है, और उनके, लाट्टॉम, इशा, बेबी, कहा हो तुम, प्लीज, बेबी, अगर एक बार और आवाज निकाली हो, तो मार तूँगी तुझे, सर, जीपियस ट्रैकर, इशा के, स्कूल बैग में, नहीं उसकी घाड़ी में है, थैंक गॉड, क्या बात है, सर, इशा इस समय यहां है, लगता है रास्ते में इशा की गाड़ी बदल दी है, इस एरिया में, या अनन्दा से चार नाका जाता है, टीम को बोलो, कहीं भी सफेद इंडेवर को पाक देखे तो उसे चेक करें, और इशा की पोजिशन बताते रहो, रिचर्ड, बुरूर, बलाल पंजा, एएपोर्ट, हर जुगे भी टीम तेनात रखो, उस रास्ते के सारे वेहिकल चेक कर सकते हो, क्या, सर, वो आगे निकल गई है, यह तर भुण गई है, सर, एएपोर्ट, एएपोर्ट की तरफ चलिए, रिचर्ड, गाड़ी एपोर्ट की तरफ जा रही है, ओके डन, I'll call you back, तो पास ही है सर, जा रहा है सत्या, माउंट रोड, L.I.C. कॉनल, अच्छा, तो उसके लिए इतना घूम के क्यों जा रहा है, यह L.I.C. की बिल्डिंग कही शिफ्ट हो गई है, हो गई है तो बताओ, मुझे तो किसी ने नहीं बताया अगर L.I.C. बिल्डिंग जाना था, तो पहले ही राइड लेना चाहिए था, यह कम से कम अब राइड लेना चाहिए, तो ने लेफ्ट यू ले लिया सकते है, तो जा से मर्जी है, लेकिन तेरे पास पौना खटा है, और मेरी गाड़ी, वो आइन ब्रिज है ना, आँ, आज के बाद हमारी बात नहीं होगी, लेकिन मेरी बाते सुन लिया, तो आखरी बार आवास सुना दे, समझा विक्टर के अलावा और कुछ मत बुलना, समझा विक्टर, तो क्या हुआ? विक्टर के आदमी, पकड़ो उने, ठीक है साथ, यह कहां था है, बहार निकारो इसे, उस दिन तरी दुआई की थी, याद है ना, तुही विक्टर को फोन कर रहा है ना, फोन का है, मेरे पास फोन नही है सर, फोन निकार, तोड़ी मार पिट करनी पढ़ती है, किसका फोन है, जल्दी बता, विक्टर, महां क्या चल रहा है वे, तुने फोन क्यों नहीं किया, उसमें गाड़ी घुमा दिये, मैं पीछा कर रहा हूं, बहुत ट्राफिक है, अभी का है वो, उसमें गार्डन से टरन लिया है, शायद सलाम चौक से नंदन वन पहुच मेरे ख्याल से, LIC से होते हुए, नेपियर प्रेज जाएंगे, अगर वो प्लान बदलता है, तो मैं सबर कर दूँगा, ठीक है, अच्छा, ऐसा है, ची के मैं बताता हूं, वो शियार रहना है सर्फ, ट्रैकर रुख गया है, सिग्नल बुगा, अभी कहा है, जस्ट बिफोर दी एएपोर्ट सर्फ, नी सर्फ, तु कहां पर है, एएपोर्ट रोड, इथे खूब ट्रैफिक है, आधा गंटा तो लगेगा ही, कां था बप्वास कर रहा है, मैं उसे नेपियर प्रेज के खड़ा हूँ, वो यही से गोजरना चाहिए था, पर अब तक आया है नहीं, और मुझ से कह रहा है, सलाम शॉक पहुंच गया है, कुस तो कडबड हो रही है लीशा, सर्फ, अब यह लोग चल पड़े है, सर्फ, वो हॉन्डा शोरूम की तरफ मुड़े है, वाह से कोई सब रुके रुके इधर नहीं, ओन्डा शोरूम के लिए यूटाल ले लिजी सर्फ, अब यही है, यही पर आया है सर्फ, चेक करते रहो, शॉर सर्फ, ट्रैकर यही रुका है, दज मिनिट से गाड़ी की कोई मुवमेंट नहीं है, सर्फ, सम्हल कर, डोंट शूट, डोंट सत्या तुई है ना, विक्टर ने तेरे लिए वाच भेजा है, और साथ में कहा है तेरा टाइम ठीक नहीं चल रहा है, बच्ची का है, मेरी बेटी का है, एंकट किसी सर्फ, भाल तो भंकस नहीं करता, समझा ना, बाकी मुझे और कुछ नहीं पता, कि पोन है सर, बोलो विक्टर, कौन है वाँ पे, सत्यदेव, और दस बारा पुलिस वाले भी यह, और कां था, कां था नहीं दिख रहा है, लड़की है कि लड़की, वो तो जीप में वैठी है, फोन दे उसे, फोन दे उसे, सर सर, विक्टर, रिस्क ले रहा है सत्या, अभी तक रिस्क ले रहा है तू, एक घड़ी पहना कर अपनी बेटी को ढूब लेगा, ये सोचाता ना, और ये बात मैं जानता था, है ना, कितना एक जैसा सोचते हैं सत्या, है, मेरी बेटी का है, सुहासीन ही किदर है, मुझे इशा को देखना है, पहले मुझे मेरी बेटी को उसे मेरे हवाले कर और फिरे से ले जा, है, नेगोसियेशन के लिए जगे नहीं है, तू अपनी सिचुएशन को भूल के मुझे से बात कर रहा है, तू सिर्फ वक्त बर बात कर रहा है, वो लड़की वहाँ खड़े आदमियों के हवाले कर और निकल जा महां से, तेरी अब तक डाउट नहीं था, लेकिन अब हो रहा है, तो पुलिस वाला ना होकर पाप होता तो ऐसा करता, कब से तुझे समझा रहा हूँ जो कह रहा हूँ करता क्यों नहीं, क्यों तंग कर रहा है मुझे, तुझे दोस बनाया, तुन्हें जिद्धी के बरबाद कर दी, घथदार सला, वो लड़की सियादा प्यारी है, अपनी बेटी प्यारी नहीं है तुझे, बताओ, एए, मैं आज़ा हूँ वहां, कौन कोन है मापे, मुझे वहां कोई नहीं चाहिए, सब को भेज भाहा से, मैं आ रहा हूँ, जेकते हैं कौन बसता आज, तुझे टपका कर ले जाओंगा उसे, आओ क्या, चुपकर साले, जब की तेना बंद कर आँ सामने आजा, मेरी पेटी के बीच कर पारसल करनी बढ़ेंगी मुझे, अगले पीस सिकंद में तुझे फोटो बेज़ता हूँ, फोन है ना तेरे पास, वाटसाफ एना उसमे, बेज़ता हूँ फोटो, अब में कहा करूँ, बोल ये बात, अब खेल खाथ, जैसा कह रहा हूँ ऐसा कर, तेरी बेटी छोड़ होगा, कां था कहा है, तेरे साथ है ना, उसको फान दे, अरून, सर, कां था, ये सर, क्या ये लोग मर गये क्या, नहीं जिन्दा है, सिर्फ पैर पर लगी है, और क्या बच गया है, तुमको तो लड़की लेकर निकलते हैं, आहां जल्दी हा, विक्टर और एक बात, हाँ ब बहुत फंकस करता है, यत्थू, वो फूक मारेगा, मर जाएगा तू, गाड़ी में बैठ चिपचप, ठीक है, इससे तो मैं बाद में देखूंगा, मेरी नाक तोड़ दी, इसने, लड़की को लेकर आ रहा हूं मैं, अबे लड़की को ले और इधरा, ये, ये, गाड़ी म करूंगी अबे प्रूंगा अपने क्लाइंट के साइज के लिए यही बढ़िया है उस लड़की निलंजना को छूना ही नहीं चाहिए था वही गलती हो गए इसलिए सत्या इस जहमेले में है तेरी वजे से कर दो कि अगे से लेफ लेजिए गासर लेफ गूंते ही एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग दिखेगी यही वह जगे है कई मंजिला है सर वो उस लड़की को वही ले गए है वो लोग किसी पेशन्ट के इंतजार में आपरेशन की तयारी कर रहे हैं सर मेरे बच्चे की जिंदगी आप ही की वज़े से बच गई मैंने कभी नहीं सूचा था कि वो 10,000 उपई जो मैने उसके बच्चे की जिंदगी पचाने के लिए दिये थे वो आज मेरी बेटी की जिंदगी पचाने के काम आएंगे हम पहुंच गये हैं कहा ना है बताओ हाँ आजा यहां सब इचा के रखा है सब तयार है तुम्हारे अंदर आते ही लड़की को खोल देंगे ऐसे गाड़ी को रिबर्स लेके गेट के अंदर लेलो खुल भे को तुम तो तू है मेंड विलन एक पत्थर दल जिससे उधार की धड़कने चाहिए हम तुम्हारा थाहिए और अंदर ऑंफ मेंट तुम्हारा थे यहां तुम्हार कर दागी अंदर देवर्स दी तुम्हारा है हुआ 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 है खार एक दूझ है ही तेटि लावाद है क्योद के लिए में tyre क्या अच्छा एक क्या यथ lucky वायस कि अनीजिए अच्छानी है चल्हक्त है तो गुए है हुए वायसो शुए है अबड़ो और विलाओ कर बच्छी है यहाँ मेरी बेटी काई एए नो लो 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 तुरी थाड़ा कि लो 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 लूए अ लीशा, सब गडबड़ो गया, सत्या पुलिस लेकर घुज गया, बख्या ने दोखा दे दिया, हरे देवा, अब क्या होगा विक्टर, लाग तो राय की बच गया, वगर पता नहीं, गभराना मत, तुम्हें ही रोख, तो कहां ही ये किसी को नहीं बता, नहीं, लीशा, मैं अ विक्टर, तुम जल्दी आओ, तुम जहां कहीं हो जल्दी आओ, अभी आओ, मुझे इशा चाहिए विक्टर, कहां है इशा? है अजए, अथ ही ये, तोगाने कि आह से हुआ को तो कहा थे हाला, नहीं, ओुम। हाओ, आप पलौवसे कjustा ड़के, तो हमाउ था ये कि वाल्यों बता, तुम। हाओ, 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 हाँ'T ओ श्रजबको अई विक्टा, ये देरा वग्थ है. इतने साल से जाजे टू भाग रहा है मुसका एक ही मतलब है. ये देरा वक्त है उपना मत, उपना मत!!! beneficiaries लीशा, तेरे बुलाने पर भी मुझे नहीं आना चाहिए था, क्या करता, तू ही तो मेरी ताकत थी, रोती तू थी और सड़ता मैं था, तुझसे पागलों की तरह माभबत करता था, लीशा, यह तुम क्या कर रही हो, तुम यहां से एक कदम ही बाहर नहीं रख सकती, बच्ची को छोड़ दो, मैं तुम्हें छोड़ दूगा, नहीं, जितना मैं रोई होना सत्या, तू भी उतना ही रोएगा, काश तेरे लिए तुझसे दूर रह पाता, तो आज तू जिन्दा होती, मेरी गलती, ऐसी गलती जो मैं नहीं सुधार सकता, मुझे माफ कर देना, लिसा, मुझे माफ कर देना, बच्चों की तरह स्कूल जाने पर मजबूर कर दिया सत्या, ओके, गुड़ नाइट सुहासिनी, वहाँ है गुड़ नाइट, यूस में तो सुबह होगे निटल गर्ल, ओके, चलो मैं जल्दी आओगे, बाई, बाई, सब ठीक है ना, यहाँ विक्टर की तलाश जोरों पर है, अब तुम जल्दी आप आओगी, यह बस एक सेफ्टी प्रिकॉशन है, और कुछ नहीं, आभी भी खाद्रा है, होश्या रहना, ठीक है, सुहासिनी को कहीं तो भेज दिया है तुने, एरपोर्ट पर देखा था तुम दोनों को, दो लोगों को एक साथ संभाल नहीं पायागा, यही सोच की बेच दिया ना उसे, अब अपनी बेटी को संभाल रहा है, बहरा दे रहा है, मुझे तू नहीं चाहिए सत्या, तेरी बेटी चाहिए, मेरा भी वक्त आएगा, वक्त बद्ला लेने का, और जब वो वक्त आएगा, मैं सब को मारना लोगा, अनन, सेल्वम, सेल्वम, अनन, मुझे मालून है कि तू यही है, क्योंकि मेरे कॉंस्टिबल्स गाइब है, चल सामने आविक्टर, यह क्या वक्त आविक्टर, तुझे मार के, अंदर तरी बीटी सो रही है न, उसे साथ ले जाने आया हूँ, सामने के रास्ते से जाऊँगा, उसे सड़कों पे हावारा गुमाऊँगा, जिन्दगी भर उसे साथ रखोंगा, खुब खैल रखोंगा उसका, बस कर वक्तर सपने मत देख, आजा, मैं किस से शादी करने वाली हूँ पता है, वो तुझे ढूंडता हूँ आएगा, और तुझे कमारेगा, ऐसा कहा था उसने, इतनी खुबसूरत थी न, वो, उसके मरत ही दूसरी रड़की रूली तुने अपने लिए गलत बैद, इमानिका को तुने कैसे मारा था बस ये बता दे, फिर मैं उसके सपने को सर्चाई में बतल दूँगा, बादा करता हूँ मैं, मैं तो सुचता था कि उस औरत को मारना नहीं चाहिए था, लिजा को, पर अब लगता है उसे मारना सही धारा, चल अब खेल खत्म करते हैं, या तो तेरी स्राँ से चलेंगी या मेरी, वार कर, कि उसेने, आबकि आए जा खत्म करते हैं, कर कि क्या को अब बंगा को अर्ड कर दो कर दो कि अज अप्पा एट आप एक आफ पाप आप आप पाप आप आप न थेलिए जाए एकौल in एक सर्थ फरीने काम खट्पिर्ण बड़ कर थाल कर दो अच्छे आदमी और बुरे आदमी के बीच के जगड़े में जो जीतता है वही अच्छा कहलाता है हारने वाला हमेशा बुरा ही बनता है कल मेरी मौत का कोई बतला लेगा तो वो अच्छा कहलाएगा